स्वागत है आपके अपने चैनल Balak Gyan में। दोस्तों आज हम आप लोग के लिए केमिस्ट्री के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लाए हुए हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो अंत तक देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, हाँ, ये वीडियो जो है ना, ये चैप्टर दो भागों में बांट दिए हैं। आप बहुत ध्यान से देखिए, यहाँ से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आता ही आता है। तो चलिए, एक नंबर जो क्वेश्चन है, औषधीय रासायनिक अभिकर्मक। तो देखिए, ऐसा रसायन जो जनक जीवों के द्वारा उत्पन्न होने वाले संक्रमण को रोकने में सक्षम हो, औषधीय रासायनिक अभिकर्मक कहलाता है, ठीक है ना। जैसे दोस्तों दर्द के लिए हम लोग एस्पिरिन लेते हैं, एस्पिरिन जो है दर्द निवारण के लिए लेते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन जो है, अगला जो पॉइंट है क्या है देखिएगा, पेट की अम्लीयता को दूर करने के लिए हम लोग एंटासिड लेते हैं, ठीक है। और एंटासिड क्या है इसके बारे में हम लोग देखते हैं। तो देखिए, हमारे पेट में भोजन को पचाने के लिए हाइड्रोक्लोरिक अम्ल निकलते रहता है, ठीक है ना। लेकिन सामान्य से अधिक निकलने पर अम्लीयता, उम, हो जाती है। इसी को कम करने के लिए एक रसायन लिया जाता है जिसे एंटासिड कहा जाता है, ठीक है। दोस्तों आप सभी को पता है कि जब एसिडिटी होता है तो उसको कम करने के लिए हम लोग क्षार लेते हैं, ठीक है ना, क्योंकि पेट में हमारा एसिड होता है और कम करने के लिए हम लोग क्या लेंगे, क्षार लेंगे। तो उसी क्षार को हम लोग एंटासिड कहेंगे। और जैसे में दोस्तों आपका हो गया मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड और सोडियम बाइकार्बोनेट। दोस्तों इनका उपयोग हम लोग एंटासिड के रूप में करते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन जो है, अगला क्वेश्चन जो है दोस्तों देखिएगा आप थोड़ा सा एनाल्जेसिक। दोस्तों एनाल्जेसिक क्या होता है, जिसको दर्द निवारक दवा भी कहा जाता है। तो वे रसायन यौगिक जो दर्द से आराम दिलाते हैं, कहने का मतलब है कि वैसा रासायनिक यौगिक जो दर्द को आराम दिलाता है तो हम लोग उसको बोलते हैं एनाल्जेसिक, जिसको दर्द निवारक भी कहते हैं। जैसे में दोस्तों है सिर दर्द, तो एस्पिरिन लीजिएगा तो सिर दर्द। दांत को निकलवाने के लिए नोवोकेन लिया जाता है और तेज दर्द जो सहना बड़ा मुश्किल होता है उसको लिए हम लोग मॉर्फिन तथा कोडिन लेते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो है दोस्तों, एनाल्जेसिक के दो प्रकार होते हैं, ठीक है। एगो निंद्राकारी होता है, एगो अनिंद्राकारी। निंद्राकारी दोस्तों क्या होता है आप समझिएगा निंद्राकारी में कि वैसा रासायनिक यौगिक जो निंद्रा या बेहोशी उत्पन्न करे। कहने का मतलब है कि निंद्राकारी जो है एक ऐसा रसायन होता है जिसे हम लोग खा लेंगे तो नींद आने लगे या बेहोश हो जाएंगे, जिसमें मॉर्फिन, हीरोइन, कोडीन की मात्रा मिलाई जाती है।
चलिए अगला क्वेश्चन जो है यहाँ पर अनिद्राकारी, तो वे रसायन यौगिक जो बुखार दर्द को कम करता है तो अनिद्राकारी कहलाता है। इसमें बेहोशी की नहीं मात्रा होती है। जैसे में एस्पिरिन हो गया, एस्पिरिन का दोस्तों रासायनिक नाम होता है एसिटिल सेलिसिलिक अम्ल, एसिटिल सेलिसिलिक अम्ल होता है। और आज जो क्या होता है ना, आलस्य चिंता कम करने के लिए हम लोग जो दवा लेते हैं एसिटा, एसिटामिडोफिनॉल लेते हैं, एसिटामिडोफिनॉल जो क्या करता है दोस्तों, आलस चिंता को कम करता है। चलिए अगला क्वेश्चन जो है यहाँ पर एंटी माइक्रोबियल, एंटी माइक्रोबियल, तो देखिए ये ऐसा दवा होता है जो सूक्ष्म जीवों की वृद्धि को रोक देता है या आंशिक रूप से समाप्त कर देता है। कहने का मतलब है कि दोस्तों या तो जीवाणु रुकेगा या नहीं तो जीवाणु को ख़त्म कर दिएगा, ठीक है। इसके अंतर्गत दोस्तों हम लोग क्या कहें, एंटीबायोटिक आ जाता है, एंटीसेप्टिक आ जाता है या डिस, डिसइनफेक्ट आ जाता है, डिसइनफेक्टेड आ जाता है, ठीक है ना। तो अब हम लोग देखते हैं एंटीबायोटिक क्या होता है। तो देखिएगा एंटीबायोटिक, एंटीबायोटिक वो रसायन पदार्थ है जो सूक्ष्म जीवों द्वारा उत्पन्न होती है। आप समझ ही रहे हैं कि यह एक ऐसा रसायन होता है जो सूक्ष्म जीव के द्वारा बनाया जाता है तथा इसमें सूक्ष्म जीवों की वृद्धि को रोकने तथा नष्ट करने की क्षमता होती है। दोस्तों कहने का मतलब है कि जो सूक्ष्म जीव से हम लोग बनाते हैं वो ऐसा सूक्ष्म जीव होता है कि वो, आ, जो हानिकारक सूक्ष्म जीव है उसको नष्ट या मारने की क्षमता होती है। जैसे मैं दोस्तों यहाँ पर आपका पेनिसिलिन हो गया, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन जो है, अगला क्वेश्चन जो है पॉल एहरलिच का खोज। तो देखिए एनिलिंच का खोज, तो देखिए सिफिलिस रोग के उपचार के लिए आर्सेनिक यौगिक आर्सोफेनामिन का खोज किए थे। पॉल एरलिच जो है खोज किए थे सिफिलिस रोग की दवा, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो है यहाँ पर पहला एंटीबायोटिक, तो उन्नीस सौ उनतीस में फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन का खोज किए थे, ठीक है। चलिए देखिए पेनिसिलिन जो है पहला था, पहला पेनिसिलिन था पेनिसिलियम नेट नेटेटम, पेनिसिलियम नेटेटम, जो कि फफूंद दोस्तों याद रखिएगा, फफूंद से तैयार किया गया था। अब देखिए यहाँ पर कुछ बातें हैं, कुछ एंटीबायोटिक जो सूक्ष्म जीवों को रोकती है, मारती नहीं है, रोकती है। तो इसमें दोस्तों आ जाता है एरिथ्रोमाइसिन, टेट्रासाइक्लिन, क्लोरोमाइसेटिन। ये जो दवाएं हैं दोस्तों ये सूक्ष्म जीवों की वृद्धि को रोकती है। ठीक है, चलिए अगला जो पॉइंट है सूक्ष्म जीवों को नष्ट करने वाला एंटीबायोटिक। तो देखिए ये आपका पेनिसिलिन हो गया, एमिनोग्लाइकोसाइड हो गया और ऑफलोक्सासिन हो गया। ये दोस्त दोस्तों जो है आपको सूक्ष्म जीवों को नष्ट करने का कैपेसिटी होता है। अगला जो टाइफाइड बुखार के लिए दोस्तों क्लोरोमाइसेटिन या क्लोरोफॉर्मिकॉल दिया जाता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन जो है एंटीसेप्टिक। दोस्तों एंटीसेप्टिक सूक्ष्म जीवों के वृद्धि को रोकता है तथा जीवित ऊतकों के लिए हानिकारक नहीं होता है। इनका उपयोग घाव की पट्टी या कटने पर किया जाता है। दोस्तों आप लोग समझ जाइए, डिटॉल देखे हैं ना, डिटॉल जो है एंटीसेप्टिक है। और उसके बाद सेलवलॉन जो है बोरिक अम्ल है, ये सब जो है एंटीसेप्टिक है। चलिए अगला क्वेश्चन जो है, अगला क्वेश्चन जो है डिसइनफेक्टेड। डिसइनफेक्टेड क्या होता है? तो डिसइनफेक्टेड सूक्ष्म जीवों का नाश करता है तथा जीवित ऊतक के लिए हानिकारक होता है। इनका उपयोग त्वचा पर नहीं किया जाता है। जैसे में दोस्तों आप देखिएगा फिनॉल त्वचा पर नहीं लगाया जाता है। H two O two, S O two और ये सब जो रसायन है दोस्तों आ, क्या होता है, डिसइनफेक्टेंट का काम करता है। चलिए अगला क्वेश्चन जो है टिंचर आयोडीन। दोस्तों टिंचर आयोडीन क्या होता है? तो देखिए ये एंटीसेप्टिक के रूप में टिंचर आयोडीन का इस्तेमाल होता है, जो घाव घाव कटे पर लगाने के लिए किया जाता है। यह आयोडीन का अल्कोहल विलयन है। ठीक।